नमस्कार दोस्तों, The Education Faculty में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, हम लोग कई दिनों से ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं। ज्योग्राफी में हम लोगों ने अब शुरू किया है सौरमंडल। सौरमंडल में आप जानते हैं दोस्तों कि सौरमंडल का जो है कि मुखिया आपका सूर्य होता है। सूर्य के बाद आपके ग्रह, लघु ग्रह, बौने ग्रह, उल्कापिंड और धूमकेतु, इस सभी को मिला के जो है कि सौरमंडल का निर्माण होता है दोस्तों। तो कल हम लोगों ने पढ़ा था ग्रह, ठीक ना। ग्रह में आठ ग्रहों को हम लोगों ने पढ़ा था। ये भी हम लोगों ने पढ़ा था कि ग्रहों की जो गति दो प्रकार की होती है, ठीक ना। एक गति होती है आपकी सूर्य की परिक्रमा करना, उसको हम लोग परिक्रमण कहते हैं, ठीक कहते हैं, ठीक ना। उससे जो है कि सूर्य पृथ्वी के चाहे जितने भी ग्रह है दोस्तों, ग्रहों की परिक्रमा गति से दोस्तों, परिक्रमण गति से वर्ष का निर्धारण होता है दोस्तों। जबकि जो ग्रह अपने अक्ष पे घूमते हैं, जैसे लट्टू घूमता है दोस्तों अपने अक्ष पे, उस गति को हम लोग कहते हैं घूर्णन गति या परिभ्रमण गति। उस गति से दोस्तों रात दिन का होता है। जितने ग्रह पे जो भी रात दिन होता है सब, चाहे किसी भी ग्रह के अपने अक्ष के अक्ष पे घूमने के वजह से होता है, ठीक दोस्तों। फिर हम लोगों ने ये भी देखा था कि, कि ग्रहों में अगर बात करें कि सर्वाधिक घनत्व किस ग्रह का दोस्तों, तो आपके पृथ्वी का सबसे घनत्व ज़्यादा है दोस्तों। औसत घनत्व अगर बात करेंगे तो पृथ्वी का पाँच दशमलव पाँच है दोस्तों। इसके बाद आपका बुध का था, शुक्र का था, मंगल का था, फिर अन्य ग्रह थे। अद यदि आकार की बात करेंगे तो आकार में सबसे बड़ा ग्रह दोस्तों आपका था बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल और बुध, ठीक ना। तो यदि आकार की बात करें तो आकार में पृथ्वी जो है कि सौरमंडल का पांचवा बड़ा ग्रह था दोस्तों। इसके बाद हम लोगों ने सारे ग्रहों को डिटेल से पढ़ा है कि किस ग्रह की क्या विशेषता है दोस्तों, उसको हम लोगों ने पढ़ लिया। आज हम लोग बात करेंगे लघु ग्रह, उल्कापिंड, बौने ग्रह और धूमकेतु की, ठीक ना। आज हम लोग बात कर रहे हैं लघु ग्रह की। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे लघु ग्रह की। सबसे पहला प्रश्न सवाल यही उठता है कि आखिर लघु ग्रह दोस्तों कहाँ पाए जाते हैं दोस्तों। तो इसको हम लोग एक फिगर के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं कि आखिर लघु ग्रह जो है कि कहाँ पाए जाते हैं, ठीक ना। तो पहले आप लोग एक सन बनाइए सूर्य। दोस्तों फिगर आप भी जरूर से जरूर बनाइएगा, ठीक ना। फिगर बनाएंगे तो आपको याद करने में आसानी रहेगा, ठीक ना। देखिए ये आपका सन है, यहाँ पे आपका जो है कि मंगल है, मंगल ग्रह है, ठीक ना। ये आपका मंगल ग्रह है, इसके बगल में आपका बृहस्पति, सबसे बड़ा जो है कि ग्रह दोस्तों बृहस्पति है, ठीक ना। ये आपका है बृहस्पति। इन्हीं दोनों के मध्य छोटे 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 जो है कि कण पाए जाते हैं दोस्तों, उसी को हम लोग कहते हैं लघु ग्रह, ठीक ना। ये जो है कि आपका कुपियर बेल्ट कहलाता है, ठीक ना। यहाँ पे आपके छोटे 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 जो है कि आपके पिंड पाए जाते हैं दोस्तों, ठीक ना। इसी को हम लोग लघु ग्रह कहते हैं। तो पहला प्रश्न यही पूछा जाता है कि दोस्तों कि सौरमंडल में जो है कि लघु ग्रह कहाँ पाए जाते हैं दोस्तों? तो लघु ग्रह आपका सौरमंडल में मंगल और बृहस्पति ग्रहों के मध्य पाए जाते हैं, ठीक ना। दोस्तों ये ये आकाशीय पिंड होते हैं दोस्तों, इनका निर्माण कैसे हुआ हुआ है दोस्तों? तो कुछ खगोल शास्त्री मानते हैं कि जब सौरमंडल का निर्माण हो रहा, हो रहा था दोस्तों, तो उसमें जो है कि ग्रह जो है कि ग्रहों के ये टूटने की वजह से जो है कि ग्रहों के विस्फोट की वजह से इनका निर्माण हुआ है दोस्तों, ठीक ना। यदि बात करें कि इसकी खोज किसने की है दोस्तों, क्षुद्र ग्रहों की खोज की है दोस्तों गुसेबी पियाजे ने, ठीक ना। सर्वाधिक चमकीला क्षुद्र ग्रह दोस्तों कौन है? तो यूरोस है। इन सभी बातों को हम लोग दोस्तों नोट कर लेते हैं, नोट रहेगा तो आप लोग को रिवीजन करने में सही रहेगा, ठीक दोस्तों। तो आइए हम लोग इसको नोट कर लेते हैं, ठीक ना। तो लघु ग्रह कहाँ पाए जाते हैं, पहला प्रश्न दोस्तों। तो लघु ग्रह दोस्तों, लघु ग्रह आपका लघु ग्रह मंगल, मंगल ग्रह, मंगल एवं बृहस्पति, बृहस्पति ग्रह की कक्षाओं में, कक्षाओं में, कक्षाओं के मध्य कुछ छोटे छोटे आकाशीय पिंड के मध्य कुछ छोटे छोटे आकाशीय पिंड, आकाशीय पिंड कुछ छोटे छोटे आकाशीय पिंड हैं जो सूर्य की परिक्रमा, सूर्य की परिक्रमा पश्चिम से पश्चिम से पूर्व की ओर करते हैं, पश्चिम से पूर्व की ओर करते हैं, ठीक ना। अब देखिए इनका निर्माण कैसे हुआ दोस्तों, तो खगोल शास्त्रियों की बात माने, अगर खगोल शास्त्रियों के अनुसार देखें तो ये जो है कि ग्रहों के विस्फोट के वजह से हुआ है, ठीक ना। तो खगोल शास्त्रियों के अनुसार दोस्तों, खगोल शास्त्रियों के अनुसार, खगोल शास्त्रियों के अनुसार दोस्तों ग्रहों के विस्फोट के बाद फलस्वरूप, ठीक ना, ग्रहों के विस्फोट के फलस्वरूप जो है कि छोटे छोटे टुकड़े से फलस्वरूप टूटे टुकड़ों से क्षुद्र ग्रहों का निर्माण हुआ है, क्षुद्र ग्रहों का निर्माण हुआ है, ठीक ना, क्षुद्र ग्रहों का निर्माण हुआ है, ठीक दोस्तों। तो ये रहा आपके लघु ग्रह। लघु ग्रह दोस्तों प्रश्न, सीधा प्रश्न यही पूछा जाता है कि लघु ग्रह कहाँ पाए जाते हैं सौरमंडल में दोस्तों, तो लघु ग्रह जो आपका मंगल और बृहस्पति ग्रह के मध्य पाए जाते हैं। इनकी परिक्रमा क्या है दोस्तों, ये परिक्रमा कैसे करते हैं सूर्य की, तो सूर्य की परिक्रमा जो है कि पश्चिम से पूर्व की ओर ये करते हैं, ठीक ना। अगर इनका निर्माण कैसे हुआ दोस्तों, तो खगोल शास्त्रियों के अनुसार यदि हम लोग बात माने, बात करें तो इन लोगों का निर्माण जो है कि ग्रहों के विस्फोट के फलस्वरूप हुआ है, ठीक ना। आइए हम लोग बात कर लेते हैं कि सर्वाधिक चमकीला जो है कि क्षुद्र ग्रह कौन सा है दोस्तों, इसकी खोज किसने की है। सबसे पहला प्रश्न तो यह है कि क्षुद्र ग्रहों की खोज किसने की है दोस्तों, तो आइए हम लोग नोट करते हैं अगले पेज पर, ठीक ना। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों।
तो दोस्तों आप लोग समझ गए कि मतलब ये क्षुद्र ग्रह कहाँ पाए जाते हैं, तो ये मंगल और बृहस्पति के मध्य पाए जाते हैं, ठीक ना। तो नोट करिएगा दोस्तों कि क्षुद्र ग्रहों की खोज, क्षुद्र ग्रहों की खोज किसने की है दोस्तों? तो क्षुद्र ग्रहों की खोज गुसेबी, गुसेबी पियाजे ने की है, गुसेबी पियाजे ने की है दोस्तों। सर्वाधिक क्षुद्र ग्रहों की खोज गुसेबी पियाजे ने की है, ठीक दोस्तों। यदि बात करें कि सर्वाधिक चमकीला क्षुद्र ग्रह कौन सा है दोस्तों, तो सर्वाधिक, सर्वाधिक चमकीला क्षुद्र ग्रह, चमकीला क्षुद्र ग्रह, क्षुद्र ग्रह दोस्तों आपका है इरोस, ई इरोस है, ठीक ना। यदि कोई भी पिंड जब पृथ्वी की कक्षा को काटता है दोस्तों तो उसको हम लोग कहते हैं अटेन ग्रहिकाएं। जब कोई भी क्षुद्र ग्रह पृथ्वी की कक्षा को काटता है तो उसको हम लोग कहते हैं अटेन ग्रहिकाएं, ठीक ना। पृथ्वी की कक्षा को, पृथ्वी की कक्षा को काटने वाले, काटने वाले क्षुद्र ग्रह को काटने वाले लघु ग्रह को, लघु ग्रह को अटेन ग्रहिकाएं कहते हैं, ग्रहिकाएं कहते हैं। ठीक दोस्तों, तो ये रहा आपका लघु ग्रह। उम्मीद है आपको कि लघु ग्रह आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो लघु ग्रह जो कि कहाँ पाए जाते हैं, तो मंगल और बृहस्पति के मध्य। इसका, इसका निर्माण कैसे हुआ हो दोस्तों, तो ये ग्रहों के विस्फोट के फलस्वरूप जो है कि छोटे-छोटे जो है कि कण जो है कि बन गए, उसी से जो है कि इनका निर्माण हुआ है दोस्तों। इसी से जुड़ा हुआ दोस्तों उल्का पिंड। आइए हम लोग उल्का पिंड को समझ लेते हैं कि उल्का पिंड जो है कि कैसे बनते हैं, कैसे पृथ्वी पर गिरते हैं और कैसे ये जलने लगते हैं, ठीक ना। आइए हम लोग बात करते हैं हम उल्का पिंड की। ठीक ठीक दोस्तों, तो इसको हम लोग मिटाते हैं। अब बात करेंगे उल्का पिंड की। छोटा छोटा टॉपिक है दोस्तों, लेकिन इम्पॉर्टेंट है, यहाँ से सीधा प्रश्न बन जाता है, तो इसलिए इसे जानना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। इसको हम लोग फिगर से समझेंगे तो बहुत अच्छा बेहतर समझ में भी आएगा और याद भी रहेगा ज़्यादा समय तक, ठीक ना। तो आइए हम लोग अब बात करते हैं उल्का पिंड की। उल्काश्म या उल्का पिंड, उल, उल्काश्म या इसी को उल्का पिंड कहा जाता है, ठीक ना, उल्का पिंड। देखिए अब इसको समझने के लिए एक फिगर हम लोग पुनः बनाते हैं, ठीक ना, कि आखिर उल्का पिंड जो है कि कैसे कहाँ रहते हैं और कैसे पृथ्वी पर गिरते हैं, ठीक ना, और ये कैसे जलते हैं। देखिए ये आपका अर्थ है, ठीक ना, ये आपकी पृथ्वी है, ये आपका अर्थ है, ठीक। अर्थ के जो है कि आप जानते हैं कि अर्थ के इर्द गिर्द जो है कि वायुमंडल पाया जाता है, ठीक ना, ये वायुमंडल पृथ्वी का, पृथ्वी का वायुमंडल है, ठीक ना। ये आपका जो है कि मंगल ग्रह है, यहाँ पे ये मंगल ग्रह है, और ये आपका है बृहस्पति। इन्हीं के मध्य जो है कि छोटे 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 जो कि पिंड पाए जाते हैं, ठीक ना। ये कुपियर बेल्ट है दोस्तों, सौरमंडल में दो गो कुपियर बेल्ट पाया जाता है दोस्तों। एक सबसे जो है कि लास्ट में पाया जाता है, वो भी एक कुपियर बेल्ट होता है, इससे वो काफ़ी बड़ा होता है। उसमें जो कि ये आपका जो यम है, यम पहले यम एक ग्रह था, लेकिन अब उसकी जो कि कुछ कंडीशन ऐसी है कि उसको जो है कि बाहर कर दिया गया ग्रहों के। उसको हम लोग देखेंगे अभी जस्ट कुछ मिनट में कि कहाँ उसको बाहर किया गया है, ठीक दोस्तों। तो ये जो है कि पाए जाते हैं, ये आपका पृथ्वी है, और पृथ्वी के पृथ्वी और इसके बीच जो है कि मंग, मंगल ग्रह है, ठीक दोस्तों। तो मंगल ग्रह जो है कि अपने गुरुत्वाकर्षण शक्ति से जो है कि किसी पिंड को जो है कि अपनी ओर आकर्षित करता है, ठीक ना। किसी पिंड को जब अपनी ओर आकर्षित करता है, कोई पिंड जब इसकी तरफ आता है दोस्तों, तो ये जो है कि ये गति करता रहता है, पश्चिम से पूर्व गति करता है दोस्तों। तो मान लेते हैं कि ये यहाँ चला गया, ठीक। जब यहाँ चला गया दोस्तों, तो यहाँ जाने के बाद ये यहाँ से मतलब हट जाएगा, ये आगे बढ़ जाएगा तो दोस्तों अभी सीधा जो है कि अब इसके अभी इधर आएगा, पृथ्वी की तरफ आएगा। तो पृथ्वी की तरफ जब आएगा दोस्तों तो यहाँ आपको पहले सब इसको मिलता है कौन, चंद्रमा, ठीक ना, चंद्रमा मिलता है। तो चंद्रमा जब मिलता है दोस्तों तो, तो आप देखेंगे कि चंद्रमा में बहुत सी उल्का पिंड की झीलें पाई जाती है। उस पर जो है कि ये गिरते हैं तो वहाँ पर गड्ढा हो जाता है। जहाँ भी ये गिरते हैं उल्का पिंड वहाँ पे गड्ढा हो जाता है। गड्ढा हो, जा, हो जाने का मतलब कि जैसे अभी हम लोग देखे थे कुछ दिन पहले कि उत्तरी ध्रुव पर जब चंद्रयान थ्री उतरा था दोस्तों तो वहाँ पे बहुत सारे गड्ढे थे। तो वो गड्ढे तो जो थे दोस्तों ना, तो वो उल्का पिंड के देन थे। उल्का पिंड जब चंद्रमा पर गिरते हैं दोस्तों तो उससे गड्ढा हो जाता है। ठीक उसी प्रकार जब चंद्रमा मान लेते हैं कि अपनी गति करते हुए आगे चला जाता है, ठीक इधर चंद्रमा से जब नहीं जा पाता है ये उल्का पिंड उल्का, तो क्या होता है कि पृथ्वी के पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश कर जाता है। ठीक दोस्तों, जैसे ही वायुमंडल में पृथ्वी के प्रवेश करता है दोस्तों तो वायुमंडल के में बहुत सारे गैसें पाई जाती है। जैसे आपका है नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, मीथेन है, नियान है, क्रिप्टॉन है, बहुत सारी गैसें पाई जाती है। तो इन गैसों से जो है कि घर्षण करने लगता है। जब घर्षण करने लगता है दोस्तों तो इसमें जो है कि एक आप इस तरह देखते देखते होंगे, इस तरह की जो है कि धुआं टाइप का निकलता है, बहुत तेज ज्योति। जैसे आप रात में कभी सोए सोए रहेंगे दोस्तों, खुले आसमान पे छत पे अगर सोए हैं आप, तो अक्सर देखते होंगे कि कोई भी ज्योति बहुत तेज आती है और आने के बाद तुरंत कुछ ही सेकंड में वो समाप्त हो जाती है। तो दोस्तों वो जो पिंड होते हैं ना वो उल्का होते हैं। उल्का जो है कि ये आपका कहाँ पाए जाते हैं, तो मंगल और बृहस्पति के, ठीक ना। जब मंगल जो है कि अपनी गुरुत्वाकर्षण शक्ति के वजह से जब किसी पिंड को अपने ओर आकर्षित करता है तो आकर्षित करने के दौरान वह सूर्य की परिक्रमा भी करता है दोस्तों। तो परिक्रमा करते समय वह थोड़ा आगे चला जाता है, ठीक ना। तो आगे जाने के बाद तो रास्ता उसका खाली हो जाता है किसी भी पिंड का, तो वो जो है कि आता है इधर पृथ्वी की तरफ। तो पृथ्वी की तरफ जब आता है दोस्तों तो उसको सबसे पहले चंद्रमा मिलता है, ठीक ना। तो चंद्रमा पर टकरा जाता है तो वहाँ पर बहुत सारे बहुत सारे जो है कि उल उल्का की वजह से बहुत गड्ढे पाए जाते हैं, ठीक ना। तो चंद्रमा पे यदि चला गया तब तो ठीक है, यदि चंद्रमा पर नहीं जा पाता है दोस्तों तो क्या होता है कि ये आपके पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण में, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के वजह से ये पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करने लगता है। प्रवेश करते कर, करते वक्त दोस्तों ये जो है कि तेजी से जलने लगता है। तेजी से जलने के बाद उसमें ही ख़त्म हो जाता है, आसमान में ही ख़त्म हो जाता है। आप जो है कि अक्सर देखते होंगे जब भी छत पर सोएंगे तो आप इस तरह का दृश्य आपको दिख जाता है, ठीक ना। जब कोई भी पिंड जल का जब नष्ट नहीं हो पाता है दोस्तों तो वह जो है कि पृथ्वी पर गिरता है। इसके कई आपको उदाहरण मिलेंगे। जैसे आप बात करेंगे कि भारत में है आपका महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में है, महाराष्ट्र राज्य में बुल्ढाना जिला है, उस जिले में दोस्तों एक लो, लोनार झील बनी है। तो लोनार झील जो है कि उल्का पिंड के गिरने के वजह से बनी है दोस्तों। एक है आपका अमेरिका की बात करें तो वहाँ पे है बैरीगर क्रेटर, बैरीगर क्रेटर भी जो है कि उल्का पिंड से ही बना है, ठीक दोस्तों। तो ये रहा आपका उल्का पिंड, ठीक। उल्का पिंड आपको उम्मीद है कि समझ में आ गया हो दोस्तों। आइए हम लोग इसको नोट कर लेते हैं, ठीक ना। तो उल्का पिंड कैसे बनते हैं दोस्तों, समझ गए, समझ गए आप। तो उल्का पिंड जो है कि कुपिया बेल्ट जो है, कुपिया बेल्ट आपका मंगल बृहस्पति में पाया जाता है। इसमें बहुत जो है कि लाखों लाखों में पाए जाते हैं, ऐसे छोटे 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 कण होते हैं जो धूल गैस के बने होते हैं दोस्तों, ठीक ना। ये कैसे आते हैं दोस्तों, तो आप समझ गए कि गुरुत्वाकर्षण शक्ति जो है कि मंगल के पास है, तो मंगल जो कि इसको खींचता है। खींचने के दौरान जब वो चलता है उधर से तो ये थोड़ा आगे घुसक जाता है, तो घुसने, घुसकने के बाद इसका रास्ता खाली हो जाता है। तो खाली हो जाने के बाद ये सीधा पृथ्वी को आता है। तो पृथ्वी को आता है तो चंद्रमा मिल गया तब तो ठीक है, नहीं तो पृथ्वी के, पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश कर जाता है। प्रवेश करने के बाद ये जलने लगता है, जलने के बाद वो आसमान में ही समाप्त हो जाता है। यदि आसमान में समाप्त नहीं हो पाता है तो पृथ्वी पर गिरता है दोस्तों। इसके बहुत से उदाहरण है, लेकिन मुख्य उदाहरण आपको ये समझिएगा महाराष्ट्र का और यूएसए का, ठीक। तो इसको हम लोग नोट कर लेते हैं, ठीक दोस्तों। तो नोट करिएगा दोस्तों, दोस्तों उल्का पिंड, उल्का पिंड अंतरिक्ष में, अंतरिक्ष में तीव्र गति से, तीव्र गति से घूमते हुए, तीव्र गति से घूमते हुए अत्यंत सूक्ष्म, अत्यंत सूक्ष्म ब्रह्मांडी कण है, ब्रह्मांडी कण है, कण, ठीक ना। ये धूल गैस से निर्मित, निर्मित पिंड है, जब ये पृथ्वी के पृथ्वी के वायुमंडल में वायुमंडल में प्रवेश करते हैं तो प्रवेश करते हैं तो प्रवेश करते हैं तो तो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के कारण, गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण, शक्ति के कारण तेजी से तेजी से पृथ्वी की ओर पृथ्वी की ओर आकर्षित होते हैं, आकर्षित होते हैं, आकर्षित होते हैं। तब ये पृथ्वी के तब ये पृथ्वी के पृथ्वी के वायुमंडलीय वायुमंडलीय घर्षण से जो है कि वायुमंडलीय घर्षण से चमकने लगते हैं, चमकने लगते हैं, ठीक ना, चमकने लगते हैं। इसलिए इन्हें इसलिए इन्हें टूटता हुआ टूटता हुआ तारा कहते हैं, ठीक ना। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। तो कैसे बनते हैं उल्का पिंड आप समझ गए दोस्तों कि ये कहाँ पाए जाते हैं। तो ये पृथ्वी और मंगल के, सॉरी मंगल और बृहस्पति के मध्य पाए जाते हैं। ये मंगल ग्रह है दोस्तों, ये आपका बृहस्पति है, ठीक ना, ठीक ना। तो ये जो है कि जब वायुमंडल में पहुंचते हैं पृथ्वी के, तो ये वायुमंडल के घर्षण से चमकने लगते हैं दोस्तों। जब ये चमकते हुए जब पृथ्वी की ओर भागते हैं दोस्तों, तो इसे हम लोग टूटता हुआ तारा कहते हैं, ठीक ना। इसके हम लोग कुछ और आप बातें कर लेते हैं कि कुछ मुख्य बातें हैं कि जैसे कुछ झीलें बन-, बनी है दोस्तों, उसको, उसको भी हम लोग नोट कर लेते हैं दोस्तों। तो उल्का पिंड आपको समझ में आएगा दोस्तों कि उल्का पिंड कैसे गिरते हैं पृथ्वी पर, ठीक ना। आइए हम लोग और बात करते हैं, ठीक दोस्तों। तो इसको हम लोग टूटता हुआ तारा कहते हैं, अच्छा ना, ठीक ना। जब उल्का, जब उल्का जलकर नष्ट न होकर, न होकर दोस्तों एक पिंड के रूप में, एक पिंड के रूप में, एक पिंड के रूप में पृथ्वी पर आ गिरता है, पृथ्वी पर आ गिरता है, आ गिरता है दोस्तों, ठीक ना। तो उसे उल्का पिंड कहते हैं, उल्का पिंड कहते हैं, ठीक ना। तो दोस्तों जब ये अंतरिक्ष में रहते हैं तो हम लोग उल्का कहते हैं, ठीक ना। जब ये मंगल के गुरुत्वाकर्षण शक्ति की वजह से मंग, मंगल की ओर बढ़ते हैं तो मंगल जो है कि अपनी गति की वजह से आगे बढ़ जाता है तो वो पृथ्वी कक्षा में पहुंचता है, ठीक है ना। पृथ्वी कक्षा में पहुंचने के बाद ये पृथ्वी के वायुमंडल से घर्षण करने लगता है। उसके घर्षण करने के बाद ये चमकने लगता है, चमक कर जो है कि उधर ही नष्ट हो जाता है, ठीक ना। तो उसको हम लोग हम लोग कहते हैं टूटता हुआ तारा। जब कोई भी तारा पिंड जब जल कर ऊपर नष्ट नहीं हो पाता है दोस्तों तो पृथ्वी पर आके गिरता है सब, ठीक ना। जब पृथ्वी का आके गिरता है तो उसको हम लोग कहते हैं उल्का पिंड। इसके उदाहरण के रूप में आप देखेंगे, उदाहरण के एग्जाम्पल के रूप में दोस्तों, तो एग्जाम्पल आपको मिलेगा भारत में जो है कि आपका लोनार झील, लोनार झील, इसी को हम लोग कहते हैं लोनार क्रेटर, ठीक ना। तो ये कहाँ है दोस्तों लोनार आपका? तो महाराष्ट्र में है, ठीक ना। महाराष्ट्र के किस जिला में है दोस्तों? तो वह है बुल्ढाना जिला में, ठीक ना। इसके अलावा आप बात करेंगे तो दूसरा आपका है यूएसए में। यूएसए में एक क्रेटर झील है दोस्तों, कौन सी दो, दोस्तों है तो बैरीगर, बैरीगर है ये। तो ये दुनिया की सबसे बड़ी क्रेटर, दुनिया की सबसे बड़ी जो है कि उल्का पिंड झील है। कौन सी है? तो बैरीगर क्रेटर या बैरीगर झील भी इसको कह सकते हो, ठीक ना। ये रहे आपके उल्का पिंड। उल्का पिंड उम्मीद है दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों, बहुत ही आसान शब्दों में आपको समझाने का प्रयास किया गया, ठीक ना दोस्तों। आइए हम लोग बात करते हैं अब बौने ग्रह की, ठीक ना। बौने ग्रह भी दोस्तों वायु बौने ग्रह जो है कि सौरमंडल में पाए जाते हैं दोस्तों। बौने ग्रह जो है कि पांच बौने ग्रह दोस्तों, आइए हम इसको देख लेते हैं, ठीक ना दोस्तों। ठीक ना दोस्तों। तो अब हेडिंग डालिएगा बौने ग्रह, ठीक ना। अब सवाल उठता है कि बौने ग्रह जो है कि क्यों कहा जाता है दोस्तों इनको? तो बौने ग्रह कहने का मतलब ये होता है दोस्तों कि ये आकार में बहुत छोटे होते हैं, ठीक ना। चंद्रमा से भी छोटे होते हैं, इसलिए इनको बौना ग्रह कहा जाता है, ठीक ना। देखो लिखेंगे हम लोग इसके इसके बारे में कि प्लेटो जैसे प्लेटो जैसे आकार में समानता रखने वाले रखने वाले रखने वाले ग्रहों को को बौना ग्रह बौना ग्रह कहते हैं, ठीक ना। तो बौना ग्रह क्यों कहते हैं दोस्तों? तो ये आकार में काफ़ी छोटे होते हैं, इसलिए इनको बौना ग्रह कहा जाता है, ठीक ना। ये बौने ग्रह दोस्तों पांच है, बौने ग्रह कुल बौने ग्रह कुल पांच है, ठीक ना। बौने ग्रह जो है कि कुल पांच है दोस्तों। कौन कौन पांच ग्रह हैं बौने ग्रह, तो इसको हम लोग नोट कर लेते हैं। आपका पहला है एरिस, एरिस है आपका बौना ग्रह। इसके बाद आपका प्लूटो है, प्लेटो है दोस्तों। इसके बाद आपका मेकमेक है, मेकमेक। इसके बाद आपका है हामी, और इसके बाद आपका है एक सीरिस, ठीक ना, सीरिस, ठीक दोस्तों। सवाल उठता है कि आखिर इनको जो है कि ग्रह क्यों नहीं कहा गया दोस्तों? तो इसके लिए जो है कि एक इंटरनेशनल सम्मेलन हुआ जिसको जिसको हम लोग कहते हैं आई ए यू, जिसे इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन सम्मेलन हुआ था दोस्तों। तो उस सम्मेलन में जो है कि ग्रहों की परिभाषा दी गई, ठीक है ना। ग्रहों की परिभाषा दी गई, जो भी ग्रह उस परिभाषा के अंतर्गत आते हैं तो उसको ग्रह का रूप दे दिया गया, जो उसके विरोध में है तो उसको जो है कि बौने ग्रह कहा गया, ठीक ना। पहले हम लोग पढ़ते थे जैसे कि प्लेटो भी सौरमंडल का नौवां ग्रह था, लेकिन दोस्तों इसकी कुछ कमियां थी। कमियां इसकी ये थी दोस्तों कि ये आकार में चंद्रमा से छोटा था, पहली बात। ये इनका कक्षा जो है कि वृत्ताकार नहीं था, इस ये जो है कि वरुण की कक्षा को काटता था, इसलिए इसको जो है कि ग्रहों की श्रेणी से निकाल दिया गया, ठीक ना। इसके लिए हम लोग बात करते हैं सबसे पहले कि आखिर ग्रह की परिभाषा क्या है। ग्रह की परिभाषा आप समझ जाएंगे तो इसको ये समझ जाएंगे कि आखिर इसको क्यों बाहर निकाला गया, ठीक ना। तो दोस्तों सबसे पहले एक सम्मेलन हुआ था, उसके सम्मेलन में हम लोग बात करते हैं, ठीक ना। तो सम्मेलन कहाँ हुआ था दोस्तों? तो ये हुआ था चेक गणराज्य के प्रयाग नगर में हुआ था, ठीक ना, प्राग नगर में हुआ था, ठीक ना।
तो कब हुआ था दोस्तों? तो नोट करिएगा, 24 अगस्त, 24 अगस्त 2006 को, 2006 में चेक गणराज्य के, चेक गणराज्य के प्राग जो है कि नगर में, प्राग नगर में हुए आई ए यू सम्मेलन, जिसे हम लोग कहते हैं international, international astronomical, astronomical, astronomical union, union, ठीक ना, एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन के सम्मेलन में जो है कि सम्मेलन में, सम्मेलन में वैज्ञानिकों ने, वैज्ञानिकों ने प्लेटो को, प्लेटो को, प्लेटो का ग्रह का जो है कि दर्जा समाप्त कर दिया, समाप्त कर दिया, ठीक ना। और जो है कि ग्रह की परिभाषा बताई, ठीक इसी सम्मेलन में जो है कि ग्रह की नई परिभाषा दी गई, ठीक ना, कर दिया गया और ग्रह की परिभाषा दी गई।
ठीक ना। तो दोस्तों बौने ग्रह जो है कि अंतरिक्ष में पांच बौने ग्रह हैं दोस्तों, एरिस है, प्लेटो है, मेकमेक है, हामी और सीरिस, ठीक ना। प्लेटो जो है कि दोस्तों सौरमंडल का नौवां ग्रह था, लेकिन 2006 में जो है कि इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन सम्मेलन हुआ था दोस्तों। कहाँ हुआ था? तो चेक गणराज्य में हुआ था, प्राग नगर में। तो जो है कि प्लेटो को जो है कि जो ग्रह का दर्जा था उसको समाप्त कर दिया दोस्तों, और उसमें जो है कि ग्रह की परिभाषा दी गई, ठीक ना। तो आइए हम लोग बात कर लेते हैं आखिर ग्रह की परिभाषा क्या है दोस्तों। तो यदि ग्रह की परिभाषा आप समझ जाएंगे, समझ जाएंगे तो आप समझ पाएंगे कि आखिर क्यों निकाला गया है बौने ग्रह को जो है कि ग्रहों की श्रेणी से, ठीक ना। तो हम लोग बात कर लेते हैं ग्रह की परिभाषा की, ठीक ना। इसके बाद बात करेंगे कि क्या वजह है कि यम को जो है कि ग्रहों की श्रेणी से निकाला गया है, ठीक ना। तो बौने ग्रह दोस्तों, तो हम लोग अब बात करेंगे ग्रह की परिभाषा की, ठीक ना। ग्रह की परिभाषा, ग्रह की परिभाषा क्या है दोस्तों? तो ग्रह की परिभाषा यह है कि ऐसा ठोस पिंड, ऐसा ठोस पिंड जो अपना गुरुत्व, अपना गुरुत्व, गुरुत्वाकर्षण लिखिए सही रहेगा, गुरुत्वाकर्षण शक्ति, शक्ति रखने योग्य विशाल, रखने योग्य विशाल रखने योग्य विशाल व गोलाकार व गोलाकार हो, गोलाकार हो एवं सूर्य की परिक्रमा करता हो, सूर्य की परिक्रमा करता हो तथा इसकी कक्षा जो है निकट ग्रह को, निकट ग्रह की, निकट ग्रह की कक्षा को न काटता हो, ठीक ना। तो ये रहा आपके ग्रह की परिभाषा, ठीक ना। इसका मतलब यह है कि कोई भी पिंड हो वह काफ़ी बड़ा हो, उसके पास गुरुत्वाकर्षण शक्ति होनी चाहिए, ठीक ना। वह जो है कि सूर्य की परिक्रमा करता हो, उसका एक निश्चित पथ होना चाहिए, ठीक ना। और जो है कि सबसे खास बात कि वह किसी भी ग्रह की कक्षा को न काटता हो, ठीक है ना। मंगल ग्रह की सबसे बड़ी यही कमी थी कि वह जो है कि वरुण की कक्षा को काटता था, ठीक दोस्तों। वरुण की कक्षा को काटने की वजह से इसको जो है कि बौने ग्रह की श्रेणी में डाल दिया गया, ठीक ना। अब आइए हम लोग बात करते हैं कि प्लूटो को जो है कि बाहर निकालने के कारण क्या है, ठीक ना। तो प्लूटो को, प्लूटो कहे चाहे यम कहे, बात एक ही है दोस्तों, ठीक ना। प्लूटो जो है कि इंग्लिश शब्द है, जबकि यम एक हिंदी शब्द है, ठीक ना। यम जो है कि को ग्रहों की श्रेणी से निकालने के कारण, निकालने के कारण, ठीक ना, श्रेणी से निकालने के कारण, ठीक ना। इसके तीन कारण दोस्तों, उसको हम लोग देख लेते हैं। पहला कि आकार में, आकार में चंद्रमा से छोटा होना, छो, ठीक ना। दूसरा, दूसरा इसका है कि कक्षा का वृत्ताकार न होना, न होना, ठीक। तीसरा कारण है कि वरुण की, वरुण की कक्षा को काटना, ये तीन कमियां थी दोस्तों, इसके वजह से इसको जो है कि बौने ग्रह की श्रेणी में रख दिया गया, ठीक ना। दोस्तों ग्रह की परिभाषा आप समझ गए कि वो सबसे खास विशेषता है कि वह सूर्य की परिक्रमा करे, और दूसरी बात कि वह किसी भी ग्रह की कक्षा को न काटता हो। लेकिन ये दोनों कमियां इसके पास थी दोस्तों कि यह आकार में जो है कि चंद्रमा से छोटा था, पहली बात कि जो है कि कक्षा इसका वृत्ताकार नहीं था, कभी जो है कि कभी कहीं से घूम जाता था, मतलब इसका निश्चित पथ नहीं था कि मतलब इस रास्ते से जो है कि सूर्य की परिक्रमा करने का, ठीक ना। और दूसरी बात कि ये वरुण की कक्षा को काटता था, इसलिए इसको जो है कि बौने ग्रह की श्रेणी में रख दिया रख दिया गया दोस्तों, ठीक ना। यदि बात करें हम लोग कि अगले पेज पर हम लोग नोट कर लेते हैं तो कि इम्पार्टेंट है, इसलिए इसको हम लोग नोट कर लेते हैं, ठीक दोस्तों। ग्रह की परिभाषा और इसको जो है कि यम को बाहर निकालने का कारण आप समझ गए होंगे दोस्तों, उम्मीद है। आइए हम लोग बात करते हैं अब कि सबसे जो है कि छोटा बौना ग्रह कौन सा है और सबसे बड़ा जो है कि बौना ग्रह कौन सा दोस्तों, ठीक ना। ठीक दोस्तों, तो सबसे छोटा बौना ग्रह दोस्तों, सबसे छोटा बौना ग्रह, सबसे छोटा बौना ग्रह दोस्तों आपका है सीरीस, ठीक ना, सबसे छोटा सीरीस है आपका। और सबसे बड़ा बौना ग्रह, सबसे बड़ा बौना ग्रह आपका है एरिस, एरिस, ठीक ना, एरिस होता है। प्लेटो, मेक मेक और हामी, ये जो है कि कुपियर बेल्ट में पाए जाते हैं, बेल्ट में पाए जाते हैं। ठीक दोस्तों, आइए हम लोग आपको समझाने का प्रयास करते हैं कि कुपियर बेल्ट कहाँ पाया जाता है। देखिए आपका ये सन है, ठीक दोस्तों, सन है आपका, तो इसके बाद आपका बुध है, शुक्र है, इसके बाद पृथ्वी है, इसके बाद मंगल है, बृहस्पति है दोस्तों, सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति है, इसके बाद शनि है, फिर अरुण है, फिर आपका वरुण है, ठीक ना। तो मंगल और बृहस्पति के बाद दोस्तों एक बेल्ट पाया जाता है, ठीक, एक कुपियर बेल्ट आपका यहाँ पाया जाता है, ये कुपियर बेल्ट यहाँ पाया जाता है। ये जो है ना, ये कुपियर बेल्ट इससे काफ़ी बड़ा है दोस्तों। इसमें अनंत प्रकार के धूल, गैस, सब छोटे छोटे पिंड रहते हैं इसमें, ठीक ना। इसी के बीच जो है कि दोस्तों आपका तीन बौने ग्रह पाए जाते हैं दोस्तों। कौन कौन सा है आपका? प्लेटो है, प्लेटो पाया जाता है, एक आपका मेकमेक, ठीक ना, मेकमेक है आपका, एक हामी है। ये सब जो है कि तीनों के तीनों कुपियर बेल्ट में पाए जाते हैं, ठीक ना। दो ग्रह दोस्त, देख, दो बौने ग्रह है दोस्तों। तो एक है आपका हम हामी तो वहाँ पाया जाता है दोस्तों, एक है आपका सीरीस है, अब आपका है एक एरिस। ये जो है कि इस वाले मंगल और बृहस्पति के मध्य पाए जाते हैं, ठीक ना दोस्तों। तो समझ में आ गया आपको कुपियर बेल्ट कहाँ है दोस्तों। तो सबसे लास्ट में है, लास्ट में सबसे ग्रह कौन सा है दोस्तों? तो आपका है वरुण। वरुण के बाद जो है कि आपका पाया जाता है यम, यम का है या प्लेटो का है, ठीक ना। तो वो जो प्लेटो जहाँ पाया जाता है उस क्षेत्र को जो है कुपियर बेल्ट कहा जाता है, ठीक ना। उस बेल्ट में तीन बौने ग्रह पाए जाते हैं, ठीक ना। आइए हम अब बात करते हैं अब पुच्छल तारे और धूमकेतु पर, ठीक दोस्तों। तो उम्मीद है आपको बौने ग्रह समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो बौने ग्रह कुल कितने हैं दोस्तों? तो बौने ग्रह दोस्तों पांच है। कौन कौन है? एरिस है, प्लेटो है, मेकमेक है, हा, हामी और सीरीज। सब सबसे छोटा बौना ग्रह जो कि सीरीज है दोस्तों, और सबसे बड़ा बौना ग्रह एरिस है, ठीक ना। अब कुपियर बेल्ट भी आप समझ गए दोस्तों। अब उपग्रह का, अब जो है कि ये भी समझ गए दोस्तों कि प्लेटो पहले ग्रह था, लेकिन उसको ग्रह के श्रेणी से निकाल दिया गया है। वजह उसकी तीन है दोस्तों, उसको हम लोग अभी पढ़े हैं, ठीक ना। अब हम लोग बात करते हैं पुच्छल तारे और धूमकेतु पर, ठीक ना। तो धूमकेतु दोस्तों ये भी जो है कि धूल गैस के बने होते हैं, ये भी जो है कि सूर्य की परिक्रमा करते हैं दोस्तों। परिक्रमा करते हुए दोस्तों जब इस सूर्य की कक्षा में प्रवेश करते हैं दोस्तों, तो ये जल के जलने लगते हैं दोस्तों, तो उसकी एक पूंछनुमा आकृति बनती है। तो ये पूछा जाता है परीक्षाओं में कि दोस्तों कि, कि धूमकेतु की पूंछ जो है कि किधर होती है दोस्तों। धूमकेतु की पूंछ जो है कि सूर्य के विपरीत होती है दोस्तों। आइए हम लोग एक फिगर बनाते हैं एक धूमकेतु का, तो उससे आपको समझ में आएगा कि धूमकेतु क्या है, ठीक है ना। देखिए ये है आपका धूमकेतु, ठीक है ना, ये आपका है धूमकेतु, ठीक। इसके जो है कि आसपास छोटे छोटे जो है तो बादल पाए जाते हैं गैस के, ठीक ना।
ठीक दोस्तों, तो बीच में जो है कि इसका होता है आपका नाभि, बीच में होता है इसका नाभि, बीच में होता है आपका नाभि। इसके तीन भाग होते हैं दोस्तों। किसी भी किसी भी जो है कि धूमकेतु का, किसी भी धूमकेतु का दोस्तों तीन भाग होता है। एक है आपका ये पूंछ है, पूंछ है, ये दो जो आपका कोमा है, ठीक। ये धूमकेतु की संरचना है दोस्तों, ठीक। धूमकेतु इस प्रकार का कुछ दिखता है आपका। हम लोग एक और फिगर बनाते हैं, जैसे देखिए आपका सन है, ठीक है ना, ये आपका सन है, ठीक ना। सन के जो है कि सन के भी एक वायुमंडल पाया जाता है, ठीक ना, एक वायुमंडल पाया जाता है, ठीक ना। इसके गुरुत्वाकर्षण शक्ति की वजह से दोस्तों ये धूमकेतु जो है कि खींच के चलाता है इधर, ठीक। ये जो है कि इस तरह का गति करता है दोस्तों, ठीक ना। इस तरह ये धूमकेतु जो है कि सूर्य का परिक्रमा करता है दोस्तों, ठीक है ना। तो ये आपका धूमकेतु है। तो धूमकेतु से प्रश्न यही पूछा जाता है कि धूमकेतु की पूंछ किधर होती है दोस्तों, तो याद रखिएगा धूमकेतु की पूंछ जो है कि सूर्य के विपरीत होती है दोस्तों। ये जो है कि आपका ये धूमकेतु का पूंछ है दोस्तों, ठीक ना। ये फिगर अगर यदि आप अपने दिमाग में रख लेंगे तो ये भूलेगा नहीं आपको कि धूमकेतु की पूंछ किधर रहती है, ठीक है ना। तो ये धूमकेतु की संरचना है दोस्तों। इसकी खोज किसने की थी दोस्तों, तो धूमकेतु की खोज की थी टाइको ब्राहे ने। धूमकेतु की खोज, धूमकेतु की खोज किसने की थी दोस्तों, टाइको ब्राहे, ठीक ना। तो ये धूमकेतु दोस्तों, तो धूमकेतु जो है कि कैसे बने होते हैं दोस्तों, तो ये बर्फ हिम कण के बने होते हैं, ठीक ना। ये अनियमित कक्षा में सूर्य की परिक्रमा करते हैं, इनका कोई निश्चित वो नहीं रहता कि किससे घूमेंगे, ठीक ना। जब ये सूर्य के समीप से गुजरते हैं कभी-कभी तो गर्म होकर इसके बाहरी जो है कि परत पिघल कर गैसों के रूप में परिवर्तित हो जाती है, ठीक ना। तो जिसको हम लोग धूमकेतु की पूंछ कहते हैं, ठीक ना, जो सूर्य के विपरीत होती है। दोस्तों ये बढ़िया प्रश्न पूछा जाता है, यहाँ से इसको हम लोग नोट कर लेते हैं, ठीक। तो धूमकेतु की खोज किसने की दोस्तों? टाइको ब्राहे ने खोज की थी, ठीक ना। ये आकाशीय पिंड नोट कर लेते हैं दोस्तों इसको। ये ये आकाशीय पिंड, ये आकाशीय पिंड धूल, बर्फ, धूल, बर्फ के कणों से निर्मित निर्मित पिंड है। जो अनियमित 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 कक्षा में अनियमित कक्षा में सूर्य की परिक्रमा करते हैं, सूर्य की परिक्रमा करते हैं। जब सूर्य के समीप से सूर्य के समीप से गुजरता है तो गर्म होकर तो गर्म होकर दोस्तों इसकी बाहरी परत इसकी बाहरी परत पिघलकर गैसों में परिवर्तित हो जाती है, गैसों में परिवर्तित हो जाती है, गैसों में परिवर्तित हो जाती है, ठीक ना। जिसे जिसे धूमकेतु की पूंछ कहते हैं, जिसे धूमकेतु की पूंछ कहते हैं, जो सूर्य के सूर्य के विपरीत होती है, ठीक ना। तो ये रहे आपके धूमकेतु, ठीक ना। देखिए पृथ्वी से जो है कि एक हैली पुच्छल तारा है जो दिखाई देता है, ये जो है कि छिहत्तर वर्ष के बाद एक बार दिखता है, ठीक ना। पिछली बार जो है कि उन्नीस सौ छियासी में दिखा था दोस्तों, अगली बार जो कि दिखेगा ये दो हज़ार बासठ में दिखेगा, ठीक ना। तो, तो ये रहे आपके धूमकेतु, ठीक ना। तो हेली पुच्छल तारा दोस्तों नोट करिएगा, हेली पुच्छल तारा, पुच्छल तारा प्रत्येक जो है कि छिहत्तर वर्ष के बाद के बाद पृथ्वी से पृथ्वी से देखे जाते हैं, पृथ्वी से देखे जाते हैं, ठीक ना। अंतिम बार जो है कि अंतिम बार उन्नीस सौ छियासी में दिखा था, दिखा था, ठीक ना। अगली बार अगली बार दो हज़ार जो है कि बासठ में दिखेगा, ठीक ना। ये रहे दोस्तों आपके धूमकेतु, ठीक ना। तो आज हम लोगों ने लघु ग्रह, उल्कापिंड, बौने ग्रह और धूमकेतु को पढ़ लिया, ठीक ना। धूमकेतु में दोस्तों कुछ याद रहे चाहे ना रहे, लेकिन हमेशा याद रखना दोस्तों, तो धूमकेतु की जो पूंछ होती है वो सूर्य के विपरीत होती है, ठीक ना। एक हेली पुच्छल तारा है दोस्तों, यह प्रत्येक छिहत्तर वर्ष के बाद जो है कि पृथ्वी से देखा जाता है दोस्तों। पिछली बार जो है कि ये उन्नीस सौ छियासी में दिखा था दोस्तों, लेकिन अगली बार ये दो हज़ार बासठ में दिखेगा, ठीक दोस्तों। तो ये कैसे बने होते हैं दोस्तों, तो ये पिंड जो है कि धूल बर्फ के कणों से बने होते हैं, ठीक ना। लेकिन ये सूर्य की परिक्रमा करते हैं, लेकिन इनकी नियमित कक्षा नहीं, अनियमित कक्षा है, ठीक ना। तो ये रहे आज हम लोग का टॉपिक खत्म हुआ दोस्तों। एक टॉपिक और बचा है सौरमंडल में, जिसको हम लोग कहते हैं चंद्रमा, ठीक ना, यानी उप-, उपग्रह। उपग्रह के बारे में हम लोग कल पढ़ लेंगे। तो इसके बाद जो है कि आपका सौरमंडल पूरी तरह समाप्त होगा। फिर आगे हम लोग बात करेंगे पृथ्वी से जुड़े हुए संबंधित, ठीक ना। पृथ्वी की जैसे परिभ्रमण गति, परिक्रमण गति, ठीक ना, उसमें हम लोग देखेंगे कि ऋतु परिवर्तन कैसे होता है, कैसे रात दिन बड़ा छोटा होता है, ठीक ना, कब जो है कि पृथ्वी पर, पूरे पृथ्वी पर रात दिन बराबर होता है। ये सब घटनाओं को आने वाले क्लासेस में हम लोग देखेंगे, ठीक दोस्तों। सारे क्लासेस को हम लोग फिगर के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे, क्योंकि फिगर से दोस्तों समझने में भी बढ़िया रहता है, ये हमेशा के लिए याद भी हो जाता है, ठीक ना। छोटा मोटा अगर फिगर बना लेंगे तो आपको हमेशा के लिए ये याद रहेगा, ठीक ना दोस्तों। तो ज़रूर से ज़रूर आप लोग अच्छा से नोट्स बनाइएगा, एक अच्छे कॉपी रख लीजिए, नोट्स बनाते रहिए और पढ़ते रहिए दोस्तों। और साथ ही साथ The Education Faculty को अपने खुद ही सब्सक्राइब करिए, अपने मित्रों से भी करवाइए, अपने दोस्तों से भी करवाइए, परिवारों से करवाइए, जितना हो सके इसको आप लोग ज़रूर से ज़रूर शेयर कराइए, सब्सक्राइब कराइए दोस्तों। दोस्तों नमस्ते दोस्तों, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।